पंट के फैंस के लिए आई बहुती बड़ी खुसकबरी रिशब पंट के साथ आइरलेंड रावाना हुई भारत की युवा टीम जी आ दोस्तों आखिरकार क्या है पूरी खबर साथी पंट के फैंस के लिए आई है कौन सी बड़ी खुसकबरी बताएंगे आपको सब कुछ चाज की इस खास वीडियो में आगे लेकिन आप भी रिशब पंट को एक विस्पोटक विकेट की परबले बाज मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक कर दीजे साथी क्रिकेट के मैदान से जुड़ी ऐसी ही और खबर पाने के लिए हमारी चैनल को करना बिलकुल भी ना भूलें तो चलिए विडियो को सुरू करते हैं दोस्तों टीम इंडिया फिलहाल वेस्ट इंडीज के दोरे पर थी जहां टीम इंडिया ने वेस्ट इंडीज के साथ टेस्ट वंडे और टीटवंटी आई सीरीज खेली है हाला कि अब टीम इंडिया को आइरलेंड के साथ T20i सिरीज में विड़ना है आपको बता दे कि टीम इंडिया और आइरलेंड के बीच कुल 3 T20i मुकाबले खेले जाने हैं टीम इंडिया आइरलेंड के साथ उसी के सरजमी पर ये 3 T20i मुकाबले खेलेगी जहां टीम इंडिया के कई सिनियर खेलाडियों क को आरम दिया गया है इसनकी जगह कई हुआ और पुराने अन्भवी खिलाडियों को टीम में मौका मिला है ऐसे में देखना दिल्चस्प होगा कि टीम इंडिया आयरलेंड के सर्जमें पर कैसा धमाल मचाती है अलाकि आपको बता दें कि टीम इंडिया और आयरलेंड के बीच खेले जाने वाली 3-3-20 मैचों की सिरीज से पहले रिशब पंद के फैंस के लिए बहुती बड़ी खुशकबरी निकल कर सामने आई है दरसल रिशब पंद पिछले साल दिशमबर में हुए कारदूर घटना में बुरी तरह से घायल हुए थे जिसके बाद लगातार उनका इलाज हो रहा था और वो क्रिकेट के मैदान से दूर थे लेकिन अब रिशब पंद को लेकर जो खबर आ रही है वो उनके फैंस के लिए किसी बड़ी खुशकबरी से कम नहीं है दरसल रिशब पंद आईलेंड में टीम इंडिया के साथ जुड़े रहेंगे और टीम इंड कारिक जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है लेकिन रिशब पंद के फैंस के लिए ये बहुती बड़ी खुशकबरी है कि रिशब पंद एक बर फिर से मैदान पर वापसी करने जा रहे हैं दोस्तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं आपसे अगली वीडियो के सा तब तक के लिए नमसकार